नमस्कार। Twin one unconditional love spiritual love and light channel पर मैं उषा किरण पॉल आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज की इस वीडियो में एनिमे मेकर चैनल के थ्रू पूछे गए क्वेश्चन का आंसर दिया जा रहा है। हालांकि उन्होंने उस क्वेश्चन को बाद में मीन्स उस कमेंट को डिलीट कर दिया था, बट मैंने उस कमेंट को पढ़ लिया था और उसमें उन्होंने क्वेश्चन किया है उन डीएफ्स को लेकर जिनको सैक्रल चक्रा इम्बैलेंस का इशू होता है, मीन्स सुसाइडल थॉट आना, और इन सैक्रल चक्रा से रिलेटेड मैं ऑलरेडी दो वीडियो बना चुकी हूँ। उसमें डिवाइन फेमिनाइन सीरीज़ में मैंने उन डीएफ्स के बारे में भी बात की है जो आ, इसके इम्बैलेंस की वजह से मेंटली और इमोशनली डिस्टर्ब होते हैं। जब हमारा, चाहे वो डिवाइन मैस्कुलाइन हो या डिवाइन फेमिनाइन हो, उनका सैक्रल चक्रा इम्बैलेंस होता है तब ये डिसऑर्डर होता है। वो अपने इमोशंस को कंट्रोल नहीं कर पाते हैं, वो इमोशनली बहुत ज़्यादा वीक फील करते हैं, लोनली फील करते हैं, वो चेजिंग मोड में भी रहते हैं और किसी पर्टिकुलर पर्सन की वजह से इतने इमोशनल ट्रॉमा को फील करना स्टार्ट कर देते हैं कि उनके मन में सुसाइडल थॉट भी आने स्टार्ट हो जाते हैं। और इसीलिए इसकी हीलिंग होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इसकी हीलिंग के लिए वैसे तो डीएफ्स को इनर वर्क खुद ही करना पड़ता है, मीन्स जितने भी हमारे जो चक्रा इम्बैलेंस होते हैं इसकी वजह से फिज़िकल सिम्टम्स हमारे फिज़िकल बॉडी में एग्जिस्ट करते हैं, हमारी मेंटल बॉडी में एग्जिस्ट करते हैं, या हमारी मेंटल बॉडी इससे इन्फ्लुएंस होती है, प्रभावित होती है, तो उसके लिए इनर वर्क खुद ही करना पड़ता है। लेकिन हम भी अफर्मेशंस के थ्रू ऐसे पर्सन को हील कर सकते हैं। It means कि अगर आप मेडिटेशन करते हैं और मेडिटेशन करते करते इतने ज़्यादा असेंड हो चुके हैं कि बाकी लोगों को असेंड करने में हेल्प कर सकें।
तो आप अपनी वाइब्रेशंस के थ्रू, अपनी पॉजिटिव वाइब्रेशंस के थ्रू, अफर्मेशंस के थ्रू, प्रेयर्स के थ्रू ऐसे पर्सन को हील करने में हेल्प कर सकते हैं। ऐसी डीएफ्स को जिनके माइंड में इस तरीके के थॉट्स आते हैं, सबसे पहला स्टेप अपने लिए लेना चाहिए, सेल्फ लव करना चाहिए और अपनी इम्पोर्टेंस को सबसे पहले पहचानना चाहिए। Because यहाँ पर कई लोगों को कंफ्यूजन हो जाती है, वो ईगो को सेल्फ लव समझ लेते हैं। ईगो सेल्फ लव नहीं है। सेल्फ लव का मतलब ये है कि जैसे ये पूरी दुनिया इतनी खूबसूरत है, इस पूरी दुनिया में जितनी भी चीज़ें एग्जिस्ट करती हैं वो सभी खूबसूरत हैं और उसी खूबसूरत दुनिया का मैं भी हिस्सा हूँ, तो मैं भी उतना ही इम्पोर्टेंट हूँ, उतना ही खूबसूरत हूँ। और जब तक हम अपनी इम्पोर्टेंस खुद नहीं समझते, सामने वाला कभी भी हमारी इम्पोर्टेंस को नहीं समझेगा। तो आप सबसे पहले खुद अपने आप को रिस्पेक्ट देना सीखिए। इस दुनिया में आप बहुत इम्पोर्टेंट हैं, अपनी इम्पोर्टेंस को पहचानिए। आप यहाँ पर यूँ ही नहीं बर्थ लेकर आए हैं और इतनी खूबसूरत ये ज़िंदगी मिली है, तो इसको ऐसे ही वेस्ट मत जाने दीजिए। जो भी डीएफ्स या DMs means divine masculine energy वाले बीइंग्स या डिवाइन फेमिनाइन एनर्जी वाले बीइंग्स इस वीडियो को सुन रहे हैं और उनके मन में ऐसे सुसाइडल थॉट्स आ रहे हैं कि किसी भी सिचुएशन या पर्सन के लिए आप अपनी इस खूबसूरत ज़िंदगी को ख़त्म करने के बारे में सोच रहे हैं, तो आपका ये जो थॉट है सबसे रॉन्ग पैटर्न है। Because आप खुद ही इतनी खूबसूरत ज़िंदगी का रिस्पेक्ट नहीं कर रहे हैं, आप अपना रिस्पेक्ट नहीं कर रहे हैं, तो ये बहुत ही गलत कॉन्शियसनेस में आप जा रहे हैं। सबसे पहले आप अपना रिस्पेक्ट करना सीखिए, अपनी इम्पोर्टेंस पहचानिए, उसके बाद बाकी लोगों को सर्व कीजिए। लेकिन फिर भी अगर आप अपनी इम्पोर्टेंस नहीं समझ रहे हैं तो आप ये मानकर चलिए कि आप ऐसे लोगों को सर्व करेंगे जो आप ही की तरह नीडी हैं। और आप देखेंगे कि कैसे धीरे धीरे आपका पेन ऐसे लोगों के सामने कुछ भी नहीं है जो पेन में है। और उन लोगों के पेन के सामने तो आपका पेन कहीं मैटर ही नहीं करता। जब भी भी कभी आपको अपना पेन बहुत ज़्यादा बड़ा लगे या आपको लगे आप इस दुनिया में बहुत ज़्यादा बड़े दुख में हैं, तो बस सिर्फ़ और सिर्फ एक काम कीजिए, आप एक बार उन जगहों का ट्रैवल करके देखिए जो वास्तव में इस अर्थ प्लेन पर उस पेन को फील कर रहे हैं जो अनबियरेबल है। और आपको लगेगा कि अगर आप उनके पेन को कम करने के लिए कुछ कर पाएंगे तो ये जो आपकी लाइफ है वो वास्तव में प्रीशियस बन जाएगी। और कब उनके पेन को हील करते करते आपका पेन गायब हो जाएगा, आपको पता ही नहीं चलेगा। ये ज़िंदगी इतनी सस्ती नहीं है जो किसी एक पर्सन के लिए वेस्ट कर दी जाए। ये ज़िंदगी बहुत खूबसूरत है और खूबसूरती से जीने के लिए मिली है। इसके लिए आप अपना भी ख्याल रखिए और जितने लोगों का पॉसिबल हो उतने लोगों की हेल्प कीजिए। जैसे ही आप हेल्पिंग हैंड बढ़ाते हैं, यूनिवर्स आपको वो मौका देते हैं कि आप भी ज़िंदगी की खूबसूरती को समझ पाएँ। अपनी ज़िंदगी को खूबसूरत बनाने के लिए आप डेली अपने लिए अफर्मेशंस कर सकते हैं, अपने सैक्रल चक्रा की अफर्मेशंस कर सकते हैं, अपने आप को हील कर सकते हैं, सैक्रल चक्रा हीलिंग मेडिटेशन कर सकते हैं। आप यूट्यूब पर सर्च करेंगे, आपको बहुत सारे ऑप्शंस मिल जाएंगे। हालांकि मैंने भी सैक्रल चक्रा मेडिटेशन की एक वीडियो बनाकर अपने चैनल पर डाली है, आप चाहें तो उस मेडिटेशन को भी कर सकते हैं, लेकिन कोई कंपल्शन नहीं है। बस मेन है कि आपको अपने इस इशू को हील करना है, जो Emotional Disorder आपके माइंड में इतना ज़्यादा घर कर गया है कि आप उसे रिलीज़ ही नहीं कर पा रही हैं। और जब आप अफर्मेशंस के थ्रू अपने आप को हील करेंगे तो आपकी सोल अंदर से हील होनी स्टार्ट हो जाएगी। जब आप दूसरे लोगों को सर्व करना स्टार्ट करते हैं तो ऑटोमेटिकली आप अपने आप को सर्व कर रहे होते हैं, अपने आप को ही हील कर रहे होते हैं।
और इस तरीके से आप इस हीलिंग प्रोसेस में अपने साथ साथ ना जाने कितने लोगों को हील कर डालते हैं। I hope so कि जो मैं समझाना चाह रही हूँ आपको समझ में आ गया है और अपने इस Emotional Disorder को सही करने के लिए आप अफर्मेशंस का, मेडिटेशन का यूज़ करेंगे और अपने आप को हील करेंगे। मेरी आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मेरी इस वीडियो को बहुत ध्यान से, प्यार से देखने के लिए, सुनने के लिए आप सभी का दिल से बहुत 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 धन्यवाद।